Hello students, how are you? Welcome to Talent Classes. बहुत दिनों से वीडियो आपके में न्यू वीडियो Talent Classes की तरफ से नहीं पड़ा। इसलिए एक ट्रिक लेके मैं आया हूँ जिसमें आप rational number and integer number को प्रॉपर्टीज, क्योंकि आपने प्रॉपर्टीज इंटीजर नंबर की भी पढ़ी है और रैशनल नंबर की, मतलब हमारे जो क्लास सिक्स के स्टूडेंट हैं उन, उन, उनका इंटीजर नंबर स्टार्ट उनके चैप्टर में होता है, रैशनल नंबर भी है। सेवन क्लास में भी आपको इंटीजर और रैशनल नंबर पढ़ने को मिलेगा और क्लास एट में भी मिलता है। तो इसमें इसकी एक ट्रिक आई है, जो ट्रिक आपको Talent Classes की तरफ से मिल रही है। इसमें क्या कुछ नाम है प्रॉपर्टी के जो आपके दिमाग में बने रहें ट्रिक के द्वारा। चलिए देखते हैं ट्रिक को। कम्मो बाई ने क्लोजअप किया, कम्मो बाई ने क्लोजअप किया और उसकी आंखें बट गईं। कहने का मतलब ये है कि भाई आंखें तो दो हैं, आपकी भी आंखें दो, मेरी भी आंखें दो और इस कम्मो बाई की भी, कम्मो बाई की भी आंखें दो। कहने का मतलब ये है कि कम आप जब क्लोजअप करेंगे या ब्रश करते हैं उसके बाद क्या होता है कि आपको फ्रेशनेस का एहसास होता है माउथ में। तो क्या होता है कि आंखें बढ़ गई, एक आंख का दिमाग कहीं है, एक आंख से दिमाग कहीं लग रहा है, यानी देखने का नज़रिया बदल जाता है। तो कम्मो बाई ने क्लोजअप किया, उसकी आंखें बढ़ गईं। तो कम्मो का मतलब है commutative, commutative property, commutative property. Close-up का मतलब है क्लोज, क्लोज का मतलब है क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी। आ का मतलब है यहां से आंखें, आंख, उसकी आंखें बट गईं। अब देखिए ट्रिक है तो ट्रिक को कई वर्डों का यूज करना पड़ता है, लेकिन जिन वर्डों का यूज है उन्हीं पे ही प्रॉपर्टी के नाम निकल के आते हैं। तो आ से एसोसिएटिव, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। बट का मतलब, अब बट को इंग्लिश में ध्यान रखें तो क्या होगा, बट गई तो डिस्ट्रीब्यूट हो गई, तो distributive property, distributive डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी। तो इसमें हमने देखा कि इस ट्रिक से आप इंटीजर नंबर और रैशनल नंबर की प्रॉपर्टी को अपने दिमाग में रख सकते हैं। कम्मो बाई ने क्लोजअप किया, उसकी आंखें बढ़ गईं। कम्मो का मतलब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, क्लोजअप मतलब क्लोजर प्रॉपर्टी, आ से एसोसिएटिव प्रॉपर्टी और बट से डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, क्योंकि बट की इंग्लिश डिस्ट्रीब्यूटिव होती है और ये सभी स्टूडेंट को पता है, जनरल सी बात है। तो आप देख रहे हैं कि इस ट्रिक के द्वारा आपकी ये चार प्रॉपर्टी आपके दिमाग में रहेंगी, क्योंकि जब तक प्रॉपर्टी दिमाग में नहीं रहेगी तब तक आप आगे कोई भी प्रॉपर्टी वर्क नहीं कर पाएंगे। अब देखिए क्लोजर में क्या है कि दो नंबर होते हैं ए कामा बी, या रैशनल नंबर ले लें A upon B comma C upon D. Commutative में क्या होता है A plus B equal B plus A. इससे पहले जो प्रॉपर्टी मैंने वीडियो सेंड किया है उसमें मिल रही होगी, पढ़ने को आपको मिलेगी। और एसोसिएटिव में क्या ए प्लस ब्रैकेट में बी प्लस सी इक्वल फिर ब्रैकेट में ए प्लस बी फिर प्लस सी। डिस्ट्रीब्यूटिव में क्या ए इंटू ब्रैकेट में B minus C equal A into B minus A into C. तो इसमें ये तो आपने पढ़ा। अब मैं आपको ट्रिक के द्वारा प्रॉपर्टी दिमाग में कैसे दे कि जब तक कोई चीज़ दिमाग में नहीं आती और उसमें इंटरेस्ट नहीं जागता है किसी ट्रिक के द्वारा, तब तक मैथ में एक रुझान नहीं आता है, और जब तक मैथ में एक रुझान नहीं आता है तब तक कोई भी टॉपिक क्लियर नहीं होता है। इसलिए जिन स्टूडेंट ने ज़्यादातर वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आप कमेंट भी करें कि कहाँ पर क्लियर आपको नहीं हो रहा है, क्योंकि जितने आपके लाइक होते हैं उसी से मुझे पता चलता है कि मेरा वीडियो कितना ज़्यादा पावरफुल है। और कोरोना वायरस को देखते हुए आप लोग मास्क ज़रूर पहनें, बाहर निकलें तो मास्क का मास्क लगा के निकलें, सैनिटाइजर अपने साथ रखें। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।